हेलो दोस्तों, तो अभी हम क्वेश्चन नंबर जो फोर आई से एल तक जो क्वेश्चंस हैं उसको सॉल्व करेंगे। Exercise number 4.2 simply simple equations का। Okay, so let's start it. तो ये आपका क्वेश्चन है आपके सामने, तो इसको थोड़ा ऊपर ले लेते हैं। तो एक ब्लैंक शीट है यहाँ पे, हम एडजस्ट कर लेंगे। ओके, तो ये ब्लैंक शीट एडजस्ट हो गया। तो अभी हम इसको एक एक करके सॉल्व करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने जो है two q is equal to six. Okay, तो क्वेश्चन है two q is equal to six. तो क्या करना है, q का वैल्यू निकालना है। तो ये भी सिंपल है हर बार की तरह। तो आप लिखेंगे divide, okay, divide two. Okay, two क्यों कर रहे हैं, क्योंकि टू और टू, अगर टू डिवाइड करते हैं तो टू टू मिलके कैंसिल हो जाएगा, यानी कि वन में कन्वर्ट हो जाएगा। Two divided by two equal to one हो जाएगा, तो क्यू फिर अकेला हो जाएगा, यानी कि अलग हो जाएगा। तो सेम वे सिक्स के साथ भी टू डिवाइड करेंगे, तो divide two to both side of the equation, to both side of the equation, तो both side of the of the equation. Okay, तो उससे क्या होगा, यहाँ सिक्स भी डिवाइड हो जाएगा, सिक्स में भी टू डिवाइड हो जाएगा। तो फाइनली क्या निकलेगा, ये टू और टू डिवाइड होके ये वन हो जाएगा, ये क्यू हो जाएगा। ओके, व q one multiplied by q is equal to q ही होता है, और सिक्स डिवाइडेड बाई टू क्या होता है, थ्री में कन्वर्ट हो जाता है। तो finally q is equal to three. Okay, तो लिखना है आपको divide two to both side of the equation. तो यहाँ पे two divided by two one में कन्वर्ट हो जाता है, तो q finally q is equal to three, six divided by two three होता है, राइट। तो ये आपका पहला हो गया। सेकंड में चलते हैं, two q minus six is equal to zero. Okay, two q minus six is equal to zero. तो अभी क्या करना है, पहले सिक्स को अलग करना है, तो उसके लिए क्या करना है, आपको इक्वेशन में सिक्स प्लस करना है। ओके, तो add, add six, add six to both side of the equation, to both side of the equation, of the equation. Okay, easy है। तो अभी क्या हो जाएगा, two q minus six plus six is equal to zero plus six. Okay, तो जीरो प्लस सिक्स हो गया। तो ये सिक्स सिक्स तो कट के जीरो हो जाएगा, तो बचेगा क्या, two q is equal to zero plus six six. Okay, तो ये आपका अभी टू को क्यू से अलग करना है तो क्या करना पड़ेगा? सेम वे जैसे ऊपर किया था डिवाइड ओके तो सेम पूरा लिखना है divide two to both side of the equation to both side of the equation पूरा लिखना है। फिर क्या करना है? Two divided by two multiplied ऐसे q is equal to six by two okay तो ये क्या हो गया? सिक्स बाई टू तो टू टू तो कट के वन हो गया। तो q is equal to six by two कितना होता है? थ्री तो q is equal to three finally क्या निकला? Q is equal to three तो ये भी आपका सॉल्व हो गया। तो नेक्स्ट में चलते हैं। तो मैं आपको या आपके ऊपर मैं छोड़ देता हूँ, क्या करना है इसमें? कुछ भी नहीं करना, सेम है, two q plus six is equal to twelve, okay? तो मैं बता देता हूँ, पहले क्या करना है, आपका रिड्यूस करना है मतलब घटाना है। तो ये सिक्स को हटाना है ना तो हटाने के लिए क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा, तो डिडक्ट, ओके? तो deduct six deduct six from both side of the equation तो क्या बन जाएगा, यहाँ भी माइनस सिक्स करना है और यहाँ भी माइनस सिक्स करना है। तो यहाँ हो जाएगा आपका ट्वेल्व से सिक्स गया तो बचा सिक्स, ओके? तो इस साइड सिक्स सिक्स कट के ज़ीरो हो जाएगा तो टू क्यू बचेगा। अब क्या करना है, टू दोनों साइड में डिवाइड करना है, तो सेम वे में लिखना है divide two both side of the equation, यहाँ भी टू यहाँ भी टू, ओके? तो finally q is equal to आपका थ्री निकलेगा, ठीक है, समझ गए? ठीक है, ये आप खुद कर सकते हो, ऐसा तो मैंने बता ही दिया पूरा का पूरा, ठीक है। तो नेक्स्ट अभी क्वेश्चन में नेक्स्ट ईयर में आप मिलते हैं और आप इस चैनल के साथ बने रहिए। टिल then good bye और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.